अब अलवर को इग्णोर नहीं कर सकेंगे ट्रेल में बैठे याद्री रेलवे ने शुरू की एक नई पहल अलवर जिले से इस वक्त की बड़ी खबर से आपको रूबरू करा रहे हैं आपको बता दे अलवर जिले से इस वक्त की बड़ी खबर परेटन की दृस्टी से अलवर रजिस्थान के प्रमुक जिलों में शामिल है लेकिन अलवर के परेटन इस्थलों की बड़े शहरों तक मार्केटिंग नहीं हो पाने के कारण यहां आने वाले परेटकों की संख्या अभी उदैपूर जोत्पूर तथा जैपूर जैसे जिलों से काफी पीछे है लेकिन अब प्रदेश वासियों के लिए खुशी की खबर है कि अलवर के परेटन इस्थलों की जलक दूर दरास्तक पहुंचाने के लिए रेलवे ने एक नई पहल की है आपको बता दें रेलवे की ओर से अलवर के रेलवे जंक्षन सही अन्य स्थानों पर अलवर के परेटन इस्थलों की चित्रकारी की गई है रेलवे की ओर से की गई इस पहल से अब ये खुबशूरत चित्रकारी अलवर से गुजनने वाले पतेक यात्रियों को अलवर के महत्वपून परेटन स्थलों से रूबरू कराएगी जानकारी के अनुसार आपको बता दे अलवर रेलवे स्टेशन की दिवारों पर अलवर के परेटन स्थलों की सुन्दर चित्र कारी की गई है इस चित्र परियटन इस्थलों की कहानी कहते दिखाई पड़ते हैं आपको बता दे रेलवे की ओर से की गई इस अनूठी पहल में अलवर के परियटन इस्थलों की बेहत सुन्दर चित्रकारी की गई है रेलवे की इस अनूठी पहल में अलवर के बाला किले का सौंदर यह होप सरकस, मुसी महारानी की छत्री, एतिहाचिक सागर, सिलिशेट जील तता सरिस्का बाग परियोजना के बाग सहीत अलवर के अनेक परिटन इस्थलों की खूबियों को चित्रों के माध्यम से उकेरा गया है प्रदेश वासियों के लिए खुशी की खबर है अलवर जिले से अलवर जिले में परिटन की दृष्टी से रेलवे ने एक नई पहल की है अलवर के अलवर के भाग से जिले खुशी की खुशी के बाग से विए मोगियों की खुशी के